हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है valve. Valve क्या होता है? A valve is a device that controls or directs the flow of fluid. It has a passage that opens and closes to control the flow of fluid and gas. Valve एक ऐसी युक्ति होती है जिसमें द्रव और गैस के बहाव को नियंत्रित करने के लिए एक रास्ता बना होता है जिसके खुलने और बंद होने के कारण यह काम करता है। Valve एक्चुएटर्स। Valve को खोलने और बंद करने के लिए जिस युक्ति का उपयोग किया जाता है valve एक्चुएटर कहलाते हैं। पहला मैनुअल एक्चुएटर। इसमें पहला है हैंड व्हील, जो गोल स्टीयरिंग जैसा होता है जिसे घुमाकर इसे खोला या बंद किया जाता है, हैंड व्हील कहलाता है। दूसरा हैंड लीवर, ये एक सीधा लीवर होता है जिसके द्वारा valve को खोला और बंद किया जाता है, इसे हैंड लीवर कहते हैं। तीसरा गियर व्हील, ये भी हैंड व्हील की तरह ही ऑपरेट होता है पर इसमें गियर लगे होते हैं और इसका उपयोग अधिकतर बड़े वॉल्वों को चलाने के लिए किया जाता है। दूसरा पावर एक्चुएटर, इसमें valve को ऑपरेट करने के लिए electric motor, air pressure, hydraulic system या सोलेनॉइड का उपयोग किया जाता है। सोलेनॉइड ये शब्द हमारा पिछले चैप्टर में भी आया था, फ्यूल इंजेक्शन मैकेनिज्म में, जिसमें आप इसको देख सकते हैं। ये आपने दसवीं क्लास में भी पढ़े होंगे। सोलेनॉइड का उपयोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल वर्क में बदलने के लिए होता है। यह इसमें एक इंसुलेटेड कॉपर कॉइल होती है जो स्प्रिंग जैसी दिखाई देती है। जब इसमें विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो इसके बीच में रखी धातु की छड़ इस कॉइल के विद्युत क्षेत्र के कारण सरकती है, इसे ही सोलेनॉइड कहते हैं। तीसरा है ऑटोमेटिक एक्चुएटर। इसमें सेंसिंग डिवाइस होती हैं जो फ्लो को ऑटोमेटिक मेंटेन करती हैं। Ball valve. Ball valve is also known as quarter turn valve because a 90 degree rotation of the handle is required to change the valve position from fully open to fully close or vice versa. यह valve क्वार्टर टर्न valve होता है क्योंकि इसे 90 डिग्री घुमाने पर इसे खोला या बंद किया जा सकता है। इस valve को पूरा खुला या पूरा बंद किया जाता है। इसे फ्लूइड को रेगुलेट करने के लिए उपयोग नहीं करते हैं। इसका प्लंजर गोल बॉल की तरह होता है, इसलिए इसे ball valve कहते हैं।
Plug valve. The plug valve is a quarter turn rotary motion valve which uses a tapered or cylindrical plug to stop or start the flow. यह एक क्वार्टर टर्न valve होता है क्योंकि इसे भी 90 डिग्री घुमाने पर इसे खोला या बंद किया जा सकता है। इस valve को पूरा खुला या पूरा बंद किया जाता है। इसे फ्लूइड को रेगुलेट करने के लिए उपयोग नहीं करते हैं। इसका प्लंजर बेलनाकार या टेपर होता है जो एक प्लग की तरह दिखाई देता है, इसलिए इसे plug valve कहते हैं। Butterfly valve. अब butterfly valve is a quarter turn rotary motion valve which is used to stop, start and regulate the flow. यह valve भी क्वार्टर टर्न valve होता है क्योंकि इसे भी 90 डिग्री घुमाने पर इसे खोला या बंद किया जा सकता है। इस valve का उपयोग फ्लो को रोकने, बंद करने के अलावा फ्लो को रेगुलेट करने के लिए भी किया जाता है। इसका प्लंजर एक डिस्क होता है, इसके कारण यह अन्य valve से बहुत कम स्थान घेरता है। Gate valve. In the gate valve, valve is opened by a threaded stem. Since the valve has to turn several, several times to move from open to the closed position and vice versa. Gate valve में एक थ्रेडेड स्टेम होता है जिसको कई चक्कर घुमाने पर यह ऊपर नीचे चलता है, जिसके द्वारा फ्लूइड फ्लो को रोका या छोड़ा जाता है। इस चित्र में आप valve की ओपन और क्लोज पोजीशन दोनों को देख सकते हैं। इन चित्रों में लेफ्ट वाला gate valve का फ्रंट व्यू है, इसके बीच वाला साइड व्यू और लेफ्ट में इसका वास्तविक चित्र दिखाया गया है। drawing के पेपर में gate valve की असेंबली बनाने के लिए आती है, इसलिए इसे आप थोड़ा याद करके रखें। Globe valve. A globe valve is a primarily designed to stop, start and regulate flow. It is comprised of a moving disc and a stationary ring set in a generally spherical body. Globe valve को फ्लूइड के फ्लो को रोकने, चालू करने और नियंत्रित करने के लिए बनाया गया है। इसमें एक डिस्क होती है जो ऊपर नीचे मूव करती है और रिंग सीट जो नीचे फिक्स होती है इस पर कसा कर फ्लो को रोकती है। यह प्रायः गोलाकार बनाए जाते हैं। इस चित्र में ग्लोब valve का फुल सेक्शन व्यू आप देख सकते हैं।
और ये ग्लो वॉल की असेंबली drawing है जो एग्जाम में पूछी जाती है, तो इसकी प्रैक्टिस भी आपको कर लेनी चाहिए। Needle valve. A needle valve having a small port and a threaded needle shaped plunger. Needle valve में एक छोटा चूड़ीदार नीडल शेप का प्लंजर होता है। इस valve के हैंडल को घुमाने पर ये ऊपर नीचे मूव करता है, है ना। इसका सेक्शन व्यू भी आप इसमें देख सकते हैं जिसमें इसकी मैकेनिज्म दिखाई गई है। Needle valve can be used to regulate flow of fluid, usually either gas or water. Needle valve का उपयोग द्रवों के बहाव, सामान्यतः गैस और पानी को बहुत सूक्ष्म मात्रा में नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। Check valve. Check valve is a linear motion non return valve. Check valve is a device that only allows the flow of fluid in one direction. Check valve एक linear motion non return valve होता है। यह फ्लूइड के फ्लो को केवल एक तरफ जाने देता है, जैसा इस चित्र में आप देख सकते हैं। यदि फ्लूइड बाहर आ रहा है तो इसके दबाव, फ्लूइड के बहाव के कारण यह valve खुला रहेगा, पर जब फ्लो विपरीत होता है तो फ्लूइड प्रेशर के कारण valve बंद हो जाएगा। इस प्रकार ये सिर्फ एक तरफ के बहाव को फ्लो होने देता है। इस चित्र में valve की ओपन और क्लोज दोनों पोजीशन आपको दिख रही है। नीला वाला क्लोज पोजीशन में है, वाइट वाला ओपन पोजीशन में है। Pinch valve. A pinch valve is a two-way valve designed to shut off or control the flow of corrosive, abrasive and granular medium. It is a linear motion valve. Pinch valve एक टू वे valve होता है जो संक्षारक, घर्षण करने वाले और बारीक दाने वाले पदार्थों के बहाव को नियंत्रित करने के लिए उपयोग किया जाता है। जैसा कि इस चित्र में दिख रहा है, इसमें एक फ्लेक्सिबल रबर होती है जिसे पिंच करके यानी दबाकर valve को ऑपरेट किया जाता है। इस valve में द्रव का प्रवाह ट्यूब के अंदर होता है, इसलिए इस valve के जाम होने या ख़राब होने की संभावना कम होती है।
pressure relief valve यानी PRV. PRV is a automated safety device in pressure system which protects life, property and equipment. Pressure relief valve एक सेफ्टी डिवाइस होती है जो किसी बॉयलर या प्रेशर सिस्टम के ऊपर लगाया जाता है, जो अधिक प्रेशर होने पर ओपन हो जाता है, जिससे गंभीर दुर्घटना होने से सुरक्षा मिलती है। PRV use to maintain constant pressure in system. PRV use to non compressible fluid. PRV का उपयोग किसी सिस्टम का दबाव नियत बनाए रखने में होता है और इसका उपयोग असंपीड्य द्रवों वाली जगह किया जाता है। इस चित्र में आप valve का सेक्शन व्यू देख सकते हैं, pressure relief valve. ये pressure relief valve की असेंबली drawing है। अब आता है pressure safety valve, PSV. PSV is a automated safety device in pressure system which protects life, property and equipment. PSV used to release extra pressure. PSV used to compressible fluids like air, vapor, etc. मूलतः तो pressure relief valve और pressure safety valve एक जैसे ही होते हैं, लेकिन पीएसवी का उपयोग कंप्रेसिबल फ्लूइड वाली जगह में किया जाता है और जब भी सिस्टम में प्रेशर नियत प्रेशर से अधिक हो जाता है तो यह ओपन हो जाता है, जिससे बॉयलर आदि को सुरक्षा मिलती है। आखिरी है lever safety valve. Lever safety valve is a boiler, boiler mounting instrument which is used to top of, uh, top of boiler for safety purposes. Lever safety valve is used for maintaining a constant safe pressure inside a boiler. Lever safety valve release extra steam when steam pressure rised beyond the safe working pressure and prevent the explosion. ये एक बॉयलर माउंटिंग में उपयोग होने वाला यंत्र है। जब भी बॉयलर में प्रेशर नियत मान से अधिक होता है तो ये बॉयलर से स्टीम को निकाल देता है और नियत प्रेशर बनाए रखता है, जिससे बॉयलर फटने से बच जाता है।
इस चित्र की तरह ये आप देख सकते हैं, है ना। इसमें आपको डिटेल्स दिखाई दे रही हैं। ये लीवर safety valve की डिटेल्स हैं। इस चित्र में भी इसकी डिटेल्स दी गई हैं, pressure safety valve की ये डिटेल्स हैं, है ना। और ये इसकी असेंबली है। इस तरीके से आप इन इस वीडियो को पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट ले लें और इसको बनाने की प्रैक्टिस करें। तो आज इस वीडियो में इतना ही, आज के लिए काफ़ी है। Thank you.